हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। दोस्तों आज हमारी उत्तराखंड प्रेक्टिस सेट वाले सीरीज का 66 पार्ट है। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम मुगल बादशाह अकबर के शासनकाल में सन पंद्रह सौ सत्तावन में पुर्तगाली मिशनरी द्वारा भारत की पहली प्रिंटिंग प्रेस कहाँ स्थापित की गई? इसका आंसर है गोवा में। सबसे पहले अकबर के शासनकाल में पंद्रह सौ सत्तावन में पुर्तगाली मिशनरी द्वारा भारत की पहली प्रिंटिंग प्रेस गोवा में स्थापित की गई। अगला क्वेश्चन है, उनतीस जनवरी 1780 को भारत में मुद्रित पहला समाचार पत्र किस नाम से प्रकाशित हुआ? इसका आंसर है दी बंगाल गजट। उनतीस जनवरी 1780 को भारत में मुद्रित पहला समाचार पत्र दी बंगाल गजट के नाम से प्रकाशित हुआ। अगला क्वेश्चन है, पहला ईसाई जो श्रीनगर गढ़वाल पहुंचा था। इसका आंसर है अंतोनियो दे अंद्रादे। यह पहला ईसाई था जो श्रीनगर गढ़वाल पहुंचा था। अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं में ईसाई मिशनरी का कार्य प्रारंभ हुआ था। इसका आंसर है 1850 ईस्वी में कुमाऊं में ईसाई मिशनरी का कार्य प्रारंभ हुआ। अगला क्वेश्चन है, देवभूमि उत्तराखंड की भूमि पर ईसाई धर्म की शिक्षा लेने वाला पहला व्यक्ति था। इसका आंसर है ख्याली ओड, ख्याली ओड या ख्याली रमोड़ा। देवभूमि उत्तराखंड की भूमि पर ईसाई धर्म की शिक्षा लेने वाला पहला व्यक्ति ख्याली रमोड़ा था। अगला क्वेश्चन है, ईसाई धर्म की दीक्षा लेने वाला पहला गढ़वाली व्यक्ति था। इसका आंसर है ख्याली ओड, ख्याली ओड या ख्याली रमोड़ा। ईसाई धर्म की दीक्षा लेने वाला पहला गढ़वाली व्यक्ति ख्याली रमोड़ा था। ख्याली रमोड़ा को गढ़वाल का पीटर भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, सन 1870 में अल्मोड़ा में पहली बार सामाजिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक और आर्थिक समस्याओं के समाधान हेतु बनी संस्था थी। इसका आंसर है डिबेटिंग क्लब। डिबेटिंग क्लब की स्थापना सन 1870 में अल्मोड़ा में होती है और यह संस्था पहली बार सामाजिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक और आर्थिक समस्याओं के समाधान हेतु बनी थी। अगला क्वेश्चन है, एक अंग्रेज व्यवसायी व समाजसेवी जॉन मैकिनन द्वारा उत्तर भारत का पहला समाचार पत्र किस नाम से मसूरी से प्रकाशित किया गया? इसका आंसर है दी हिल्स। दी हिल्स समाचार पत्र को जॉन मैकिनन ने मसूरी से प्रकाशित किया था और यह उत्तर भारत का पहला समाचार पत्र था। अगला क्वेश्चन है, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के वकील रह चुके मिस्टर जॉन लैंग द्वारा मसूरी से प्रकाशित समाचार पत्र था। इसका आंसर है मैफिस लाइट। मैफिस लाइट को मिस्टर जॉन लैंग द्वारा मसूरी से प्रकाशित किया गया। अगला क्वेश्चन है, 130 वर्षों के लंबे अंतराल के पश्चात किस पत्रकार द्वारा मैफिस लाइट को पुनर्जीवित किया गया? इसका आंसर है जय प्रकाश उत्तराखंडी। 130 वर्षों के लंबे अंतराल के पश्चात जय प्रकाश उत्तराखंडी द्वारा मैफिस लाइट को पुनर्जीवित किया गया। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर स्मिथ द्वारा दी हिल्स का प्रकाशन पुनः प्रारंभ किया गया। इसका आंसर है 1860 ईस्वी में डॉक्टर स्मिथ द्वारा दी हिल्स का प्रकाशन पुनः प्रारंभ किया गया। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड से प्रकाशित होने वाला हिंदी का पहला समाचार पत्र था। इसका आंसर है समय विनोद। समय विनोद उत्तराखंड में प्रकाशित होने वाला हिंदी का पहला समाचार पत्र था। अगला क्वेश्चन है, सन 1871 में अल्मोड़ा अखबार नाम के समाचार पत्र का प्रकाशन किसके संपादन में प्रारंभ हुआ? इसका आंसर है बुद्धि वल्लभ पंत। सन 1871 में अल्मोड़ा अखबार नाम के समाचार पत्र का प्रकाशन बुद्धि वल्लभ पंत के संपादन में प्रारंभ हुआ। अगला क्वेश्चन है, अल्मोड़ा अखबार नाम के समाचार पत्र का संपादन निम्न में से किसने नहीं किया? इसका आंसर है जयप्रकाश उत्तराखंडी। जयप्रकाश उत्तराखंडी ने अल्मोड़ा अखबार का संपादन नहीं किया था, जबकि इम्तियाज अली और बुद्धि बल्लभ पंत ने अल्मोड़ा अखबार का संपादन किया था। अगला क्वेश्चन है, सन 1901 में टिहरी रियासत की राजधानी टिहरी में रियासत का पहला मुद्रालय स्थापित करने का श्रेय जाता है। इसका आंसर है कीर्ति शाह को। कीर्ति शाह ने 1901 में टिहरी रियासत की राजधानी टिहरी में रियासत का पहला मुद्रालय स्थापित किया था। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में एक उद्देश्यपूर्ण पत्रकारिता के प्रारंभ का श्रेय किस पत्र को जाता है? इसका आंसर है गढ़वाली। उत्तराखंड में एक उद्देश्यपूर्ण पत्रकारिता के प्रारंभ का श्रेय गढ़वाली पत्र को जाता है। अगला क्वेश्चन है 1918 को विजयदशमी के अवसर पर बद्रीदत्त पांडे के संपादन में किस पत्र का पहला अंक प्रकाशित हुआ? इसका आंसर है शक्ति। 1918 को विजयदशमी के अवसर पर बद्रीदत्त पांडे के संपादन में शक्ति पत्र का पहला अंक प्रकाशित हुआ। अगला क्वेश्चन है, बैरिस्टर मुकुंदी लाल ने सन 1922 में लैंसडाउन से किस हिंदी साप्ताहिक का प्रकाशन प्रारंभ किया? इसका आंसर है तरुण कुमाऊं। बैरिस्टर मुकुंदी लाल ने सन 1922 में लैंसडाउन से तरुण कुमाऊं हिंदी साप्ताहिक का प्रकाशन प्रारंभ किया। अगला क्वेश्चन है, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में सामान्य जन के साथ ही साधु सन्यासी वर्ग ने भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इन्हीं में एक थे स्वामी विचारानंद सरस्वती, जो देहरादून में एक प्रिंटिंग प्रेस चलाते थे जिसका नाम था। इसका आंसर है अभय। स्वामी विचारानंद सरस्वती देहरादून में अभय नाम की प्रिंटिंग प्रेस चलाते थे। अगला क्वेश्चन है, गिरिजा दत्त नैथानी ने 1902 में गढ़वाल समाचार नाम से एक मासिक पत्र का प्रकाशन प्रारंभ किस स्थान से किया था? इसका आंसर है लैंसडाउन। बाद में यह दुगड्डा से आना चालू हुआ। गिरिजादत्त नैथानी ने 1902 में गढ़वाल समाचार नाम से एक मासिक पत्र का प्रकाशन लैंसडाउन से प्रारंभ किया था। अगला क्वेश्चन है, कृपा राम मिश्र मनहर का नाम अत्यधिक प्रसिद्ध था। इनके द्वारा गढ़वाल क्षेत्र से प्रकाशित समाचार पत्र था। इसका आंसर है गढ़देश। कृपा राम मिश्र मनहर ने गढ़वाल क्षेत्र से गढ़देश नामक समाचार पत्र को प्रकाशित किया था। अगला क्वेश्चन है, किसने सदियों से उपेक्षित व दबे कुचले किस वर्ग को समाज में उचित अधिकार दिलाने के उद्देश्य से अल्मोड़ा से सन 1934 में समता नामक साप्ताहिक हिंदी समाचार पत्र का प्रकाशन प्रारंभ किया? इसका आंसर है हरिप्रसाद टमटा ने। हरिप्रसाद टमटा ने 1934 में समता नामक साप्ताहिक हिंदी समाचार पत्र का प्रकाशन अल्मोड़ा से किया था। अगला क्वेश्चन है, कोटद्वार से संदेश नामक समाचार पत्र का प्रकाशन प्रारंभ किया। इसका आंसर है कृपाराम मिश्र ने। कोटद्वार से संदेश नामक समाचार पत्र का प्रकाशन कृपाराम मिश्र ने प्रारंभ किया था। अगला क्वेश्चन है, टिहरी रियासत की जन क्रांति में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करने के लिए किस पत्र को इतिहासकारों ने नेहरू की क्रांति में लेनिन द्वारा संपादित पत्र इस तरह के समकक्ष रखा है? इसका आंसर है युगवाणी। युगवाणी को टिहरी रियासत की जन क्रांति में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करने के लिए इतिहासकारों ने नेहरू की क्रांति में लेनिन द्वारा संपादित पत्र इस तरह के समकक्ष रखा है। अगला क्वेश्चन है, प्रजाबंधु नामक एक साप्ताहिक समाचार पत्र का प्रकाशन प्रारंभ किसने किया? इसका आंसर है जयदत्त वेला ने। जयदत्त वेला ने प्रजाबंधु नामक एक साप्ताहिक समाचार पत्र का प्रकाशन प्रारंभ किया था। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।